आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि VS Code server को इंटरनेट पर किस तरह से डिप्लॉय करना है और कहीं से भी किस तरह से इस्तेमाल करना है। ऐसा करने से आप लोग अपने फ़ोन में, टैबलेट में, अपने लैपटॉप में या किसी भी डिवाइस में जिस पर इंटरनेट एक्सेस आप लोगों को उपलब्ध है वहाँ पर चला सकते हैं अपना VS Code। अब ऐसा करने का फ़ायदा ये होता है कि आप किसी भी डिवाइस में हो, कहीं पर भी हो, आपको अपना डेवलपमेंट एनवायरनमेंट ब्राउजर में मिल जाएगा। और ये कोई जुगाड़बाजी नहीं है, ये बिल्कुल जेन्युइन तरीका है VS Code को इंस्टॉल करने का। एक लिंक के जरिए आप लोग VS Code को एक्सेस कर पाएंगे, वो भी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। इस प्रोजेक्ट को आप लोग absolutely free of cost deploy कर पाओगे अगर आप लोग Linode का इस्तेमाल करते हो। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एक लिंक मिलेगा जिसका इस्तेमाल करके आप लोग Linode का हंड्रेड डॉलर प्लान फ्री में एक्टिवेट कर सकते हो। उसको एक्सेस कर लेना और उसके बाद इस वीडियो को फॉलो करना जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग VS Code on the cloud deploy कर सकते हो बिना किसी कोडिंग के। आपको लिनक्स आने की जरूरत नहीं है, आपको ज़्यादा हाई फाई कोडिंग आने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग एक बिगिनर भी हो जो कि सेटअप करना चाहता है अपना डेवलपमेंट एनवायरनमेंट क्लाउड पर, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं कि ये सारा सेटअप एकदम आसानी से किस तरह से किया जाएगा।
सो गाइस, मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर। आपके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है Linode का, जो कि आप लोग अगर क्लिक करोगे तो आपको सौ डॉलर मिलेगा, जिससे कि आप लोग इस ट्यूटोरियल को एब्सोल्युटली फ्री में देख पाओगे। तो आप उस पर क्लिक करके साइन अप करना और वापस आना। मैं भी अपने Linode अकाउंट में लॉगिन करके वापस आता हूँ। तो यार मैंने Linode पे लॉगिन कर दिया और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मेरे सारे Linodes यानी कि मेरी सारी वर्चुअल मशीन्स मुझे देखने को मिल रही हैं। मैं यहाँ पर क्रिएट Linode पर क्लिक करूँगा और आप लोग भी क्रिएट Linode पर क्लिक करना Linodes पर आने के बाद। और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह से VS Code on the cloud बना सकते हैं। लेकिन उससे भी पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा Linode का, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया और हमारे सारे यूजर्स को सौ डॉलर ऑन साइन अप दिया। सौ डॉलर क्रेडिट आप सबको मिलेंगे फ्री में साइन अप पर, अगर आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक से साइन अप करोगे तो, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ किस तरह से VS Code on the cloud बनाया जा सकता है। सिंपली आपको यहाँ Linodes पे क्लिक करना है, मार्केट प्लेस पे जाना है। आप चाहें तो यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन में जाकर उबंटू या फिर कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम से अपनी मशीन को स्पिन कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि मैं चाहता हूँ मैं मार्केट प्लेस पर जाऊँ और यहाँ पर VS Code यानी कि VS Code server, ये जो चीज़ है इस पर क्लिक करके यहाँ पर एक पासवर्ड अपना चुन लूँगा। मैं अपने पसंद का पासवर्ड चुन रहा हूँ, आप अपने पसंद का चुन लेना, ठीक है। मैंने अपना ईमेल डाल दिया यहाँ पर, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड चुन लिया, फिर मैंने यहाँ पर आ, ये सारी चीज़ें मैं खाली छोड़ रहा हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर नीचे आकर रीजन में मुंबई चुन लूँगा क्योंकि मुंबई सबसे पास है मेरे से, ठीक है। और इसके बाद मैं डेडिकेटेड फोर जी बी यहाँ पर चुन लूँगा, ठीक है। अगर मैं इसको कुछ घंटों के लिए रखता हूँ तो आवरली चार्ज मुझे ये लगेगा, महीने के लिए रखता हूँ तो मुझे ये लगेगा। आप शेयर्ड सी पी यू पर भी जा सकते हैं जो कि और सस्ता आपको मिलेगा, सिर्फ पाँच डॉलर में आप स्पिन कर सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर डेडिकेटेड चार जी बी जो है चुन लिया है, ठीक है। इसके बाद मैं एक पासवर्ड चुन लूँगा, आप भी एक पासवर्ड चुन लेना। और यहाँ पर मैं इसका नाम रख देता हूँ C W H V S code server, ठीक है। और कुछ भी रख सकते हो नाम आप लोग, नाम से कुछ नहीं है। इसके बाद क्रिएट Linode पर आप लोग क्लिक करें मैं वेट कर रहा हूँ इसके प्रोविजन होने का। प्रोविजनिंग का मतलब है कि ये सारी चीज़ें इंस्टॉल कर रहा है और मशीन को स्पिन अप कर रहा है हमारे लिए। और जितनी देर में ये कर रहा है मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अब किस तरह से VS Code server हम लोग एक्सेस करेंगे। हम लोग यहाँ पर नेटवर्क पे जाएंगे और यहाँ पर ये जो रिवर्स डीएनएस वाला लिंक है, जब ये हमारी मशीन रेडी हो जाएगी हम इस लिंक पर जाएंगे और जो हमने पासवर्ड चुना था वो हम लोग एंटर करेंगे और हमारा VS Code server एकदम रेडी है। Linode का यूट्यूब पर एक वीडियो है जिसमें इन्होंने बताया है कि किस तरह से मशीन को स्पिन अप करके ये काम करना है। मैं आपको दिखाता हूँ Linode VS Code on the cloud. लेकिन इस ट्यूटोरियल में ये बात है कि आप लोगों को आ, सारे के सारे जो है सेटअप शुरू से करने पड़ेंगे। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ इसको प्ले करके, सब कुछ आपको शुरू से करना पड़ेगा और सब कुछ एक एक कॉन्फ़िगरेशन आपको करना पड़ेगा। लेकिन मार्केट प्लेस का फ़ायदा ये है कि आपको कॉन्फ़िगरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ Linode आपको करके देगा, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप लोग लर्निंग पर्पसेस के लिए चाहें तो VS Code को इंस्टॉल कर सकते हैं एक वीएम में, आप अपनी मशीन में भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपनी किसी दूसरी क्लाउड मशीन में। बट यहाँ पर मुझे ये तरीका बहुत अच्छा लगता है। तो ये मशीन हमारी बूटिंग दिखा रहा है, रनिंग दिखा रहा है। थोड़ा मैं इसको टाइम देता हूँ, usually it's a good idea कि आप इसको थोड़ा सा टाइम दें ताकि इसके अंदर से सारे कमांड सेटअप हो जाए, मशीन अपने आप को रेडी कर ले और उसके बाद आप लोग इस लिंक पर जाएँ तो अच्छा रहता है, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर इस लिंक पर जाऊँ और मैं वेट कर रहा हूँ कुछ होने का, अभी तो इसने मुझे दिखा दिया साइट कांट बी रीच्ड, शायद थोड़ा टाइम और लगे। Okay, so welcome to code server. मैं अपने पासवर्ड को पंच इन करूँगा, ये कह रहा है इनकरेक्ट पासवर्ड, ये कैसा मजाक है यार, यही तो पासवर्ड था, मैंने यही तो चुना था, इनकरेक्ट पासवर्ड यार, ये कैसा मजाक है, ये कैसा मजाक है यार। हाँ ठीक है, अब लॉगिन हो गया, मैंने सही पासवर्ड डाला नहीं था एक्चुअली, अभी डाला है सही पासवर्ड तो लॉगिन हो गया। एंड वाओ यार, आपका VS Code आपके सामने है। अब अगर यही लिंक आप लोग अपने फ़ोन में डालते हो तो आपको फ़ोन में VS Code literally देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो VS Code है ये आपके क्लाउड पर है, ये आपकी मशीन में नहीं है, लोकल में नहीं है। ये मेरे लोकल का VS Code यहाँ पर है। ये VS Code कोई भी इस्तेमाल कर सकता है इस लिंक को एक्सेस करके और पासवर्ड को एक्सेस करके, और इसको बनाना कितना आसान था ये तो आप लोगों ने देख ही लिया, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से क्या करेंगे, एक फोल्डर को ओपन करेंगे। तो मैं यहाँ पर माय वेबसाइट करके एक बना दूंगा फोल्डर, ठीक है। ओके पर क्लिक करूँगा, ओके ओके, ठीक है। Please enter path that exist, ये एक्चुअली my website exist नहीं करता, तो हम एक काम करते हैं, ठीक है, आ, नीचे टर्मिनल में आते हैं, ठीक है, टर्मिनल टर्मिनल, ठीक है, M K D I R my web, ठीक है, और यहाँ पर मैं माई वेब लिखूँगा तो क्या होगा कि मैं चूज़ कर पाऊँगा माई वेब फोल्डर को, तो जो माई वेब फोल्डर है वो खुल जाएगा मेरा, ठीक है। तो आप देखो यहाँ माई वेब फोल्डर खुल गया। मान लो मैं एक वेबसाइट बनाना चाहता हूँ index dot H T M L, और यहाँ पर मान लो मैं जो है सेटिंग्स पे जाके मैं चाहता हूँ कि फॉन्ट साइज़ जो है जूम हो जाए माउस व्हील पर। वाह, तो यार मतलब पूरी वही फीलिंग है, मैं लिटरली बता रहा हूँ वही फीलिंग है जो कि आपको मिलती है जब आप लोग अपने कंप्यूटर के अंदर VS Code install करते हो। और मैं ये बात सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ, आप लोग इस चीज़ को फील कर सकते हो जाकर। आ, मेरे हिसाब से यार बहुत बढ़िया चीज़ है यार, बहुत ही बढ़िया चीज़ है। सबको कम से कम पता तो होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये वाला VS Code छोड़ दो अपने विंडोज़ वाला और इस पर आ जाओ, नहीं ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं। मैं बस ये कह रहा हूँ कि आप लोग जो है इसको सीखो कि यार ऐसा भी कुछ किया जा सकता है। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा let us say gym website, ठीक है, और यहाँ पर मान लो मैं लिखूँगा डेव डॉट जिम, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखूँगा this is a gym website. Emmet वगैरह बहुत बढ़िया काम कर रहा है। मैंने पैराग्राफ लिखा, मैंने लॉरेम 23 लिखा, तो यार सब कुछ बहुत बढ़िया काम कर रहा है। मैं अगर यहाँ पर आ, कुछ इस तरह से ऐसे करूँ और राइट क्लिक करके मान लो मैं कमांड पैलेट पे जाना चाहता हूँ और मैं यहाँ पर वर्ड रैप को जो है टॉगल करना चाहता हूँ, वो भी मैं कर सकता हूँ, ठीक है। आप देखो वर्ड रैप भी टॉगल कर सकता हूँ मैं। और मान लो अब मैं इस वेबसाइट को बिल्ड करना चाहता हूँ और मैं देखना चाहता हूँ कि यार ये एक्चुअल में कैसी दिख रही है, तो मैं क्या करूँगा, एक लाइव सर्वर नाम की एक्सटेंशन है वो इंस्टॉल करूँगा। सब कुछ आप बिल्कुल वैसे ही कर सकते हो जैसे आप हमेशा करते आते हो, ठीक है। तो लाइव सर्वर को इंस्टॉलिंग पर मैंने क्लिक किया और ये इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल हो गया, ठीक है, बढ़िया इंस्टॉल हो गया लाइव सर्वर हमारा। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली इस फाइल पे आऊँगा, राइट क्लिक करूँगा। आप लोग देखना प्रोसीजर देखना, थोड़ा टाइम लेता है ये, तो मैं क्या करूँगा इसको थोड़ा टाइम दूंगा, ठीक है। यहाँ पर ओपन विद लाइव सर्वर का ऑप्शन आने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तो यार यहाँ पर आप देख सकते हो राइट क्लिक मैंने किया, ओपन विद लाइव सर्वर का ऑप्शन आ गया। अब यहाँ पर देखो ये कह रहा है कि पचपन सौ पोर्ट पर लाइव सर्वर स्टार्ट हो चुका है, लेकिन आप इसको एक्सेस कैसे करेंगे तो उसका मैं आपको तरीका बताता हूँ। देखो आप अपनी मशीन के आईपी एड्रेस में जाओ, मशीन के आईपी एड्रेस में जो कि यहाँ पर है, और कोलन पचपन सौ कर दो, और अब आपकी जो है वेब ऐप आपको दिखाई देने लग जाएगी, ठीक है। तो यार ये तो दिखी नहीं, तो यार ये तो दिखी नहीं, पता नहीं क्यों, मैं समझ गया क्यों नहीं दिखी यार, हमें पोर्ट अलाउ करना पड़ेगा पचपन सौ। तो इस मशीन पर मैं कहूँगा यू एफ डब्ल्यू अलाउ पचपन सौ, पचपन सौ पोर्ट को अलाउ किया जाए। और जैसे ही मैं पचपन सौ पोर्ट को अलाउ करूँगा, आप देखो यहाँ पर जिम वेबसाइट आपके सामने है, ठीक है। तो ये वाला कमांड भी आप लोग सेव करके रख लो, यू एफ डब्ल्यू अलाउ पचपन सौ, ठीक है। अब सारे पोर्ट्स ये खोल नहीं सकते थे मशीन के, तो इनको भी ब्लेम किया जा नहीं सकता। आप ये नहीं कह सकते कि यार पोर्ट्स क्यों नहीं खोले मशीन के, पोर्ट्स खोलने चाहिए थे सारे के सारे। मैं बस ये देखना चाहता हूँ क्या एट्टी पोर्ट खुला हुआ है, क्या इसमें एंजिन एक्स डला हुआ है। हाँ एट्टी पोर्ट तो खुला हुआ है ना, तो आप एक काम कर सकते हो, लाइव सर्वर का जो पोर्ट है, क्या हम लाइव सर्वर का पोर्ट चेंज कर सकते हैं सेटिंग्स में जाके? I am not sure, I am not sure. Port, port live server का पोर्ट, लाइव सर्वर का port, live server, live server, live server config, live server का पोर्ट, हाँ ये देखो पोर्ट, लाइव सर्वर सेटिंग्स, आप पोर्ट चेंज कर सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ पर आप एट्टी डालते हो, मैं बस देखना चाहता हूँ यार कि कितना काम करता है।
मैंने कभी किया नहीं है, बट मैं जस्ट देखना चाहता हूँ कि क्या ये किया जा सकता है। Live server, wow it started at port 80, ये डिफ़ॉल्ट पोर्ट 80 is taken, okay. तो पोर्ट 80 पे एक्चुअली एंजिन एक्स चल रहा है, ठीक है। या तो आप एंजिन एक्स को स्टॉप करो, ठीक है, या फिर आप क्या करो कि पचपन सौ पोर्ट खोल ही लो यार, इतना इतनी क्या टेंशन है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोग कर लेना, ठीक है। लेकिन पोर्ट कुछ इस तरह से चेंज किया जा सकता है, जस्ट आपकी जानकारी के लिए बता रहा था, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को मज़ा आया इस चीज़ में। अगर आप लोग सोच रहे हो कि Linode कैसी सर्विस है, तो जेन्युइनली Linode बहुत अच्छी सर्विस है यार। मैं ये बात सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि Linode ने स्पॉन्सर किया इस वीडियो को, जेन्युइनली बहुत अच्छी सर्विस है और मैं काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रहा हूँ Linode को। और डोमेन्स आप लोग ऐड कर सकते हो, इनका सपोर्ट बहुत बढ़िया है, तो मेरे हिसाब से ओवरऑल बहुत बढ़िया सर्विस है Linode। तो आप लोग जो है बिना टेंशन के अपने बिजनेस को Linode पर ला सकते हो। और सौ डॉलर तो यार सब लोग कम से कम क्लेम कर ही लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है, क्योंकि अगर आप लोग सौ डॉलर क्लेम करते हो तो आपको कम से कम ये सारी चीज़ें फ्री में पड़ जाएंगी, आप ये सारी चीज़ें कर पाओगे। तो यार यहाँ पर आप लोग अपना एक डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेटअप कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ इस पासवर्ड को शेयर करके साथ में डेवलपमेंट कर सकते हो एंड what not यार, बहुत चीज़ें कर सकते हो, फ़ोन में कोडिंग कर सकते हो। बाय द वे मैं फ़ोन में और इसको खोलकर आपको दिखाऊंगा। मेरे पास ये फ़ोन है, यहाँ पर मैं इस फ़ोन में क्या करूँगा कि जो लिंक है वो सेंड करूँगा पहले अपने आप को और फिर आपको खोल कर दिखाऊंगा जाने से पहले। तो ये जस्ट मैंने खोला, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या, I am not sure, दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये मैंने लिंक जो है खोला है अपने फ़ोन के अंदर, ठीक है। और अब मैं इसमें पासवर्ड डाल देता हूँ जल्दी से, ठीक है। आ, एक मिनट है, डाल रहा हूँ पासवर्ड, बस एक मिनट देना मेरे को। सबमिट किया मैंने एंड सबमिट मैंने कर दिया है, मुझे नहीं पता लॉगिन होगा कि नहीं। एंड did it login, हाँ ठीक है, लॉगिन हो गया। अच्छा एक चीज़ देखना आप लोग, जो कोड मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ना अभी, जो कोड मैंने लिखा हुआ है वो यहाँ पर आ रहा है, देख रहे हो, वो कोड यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यार फ़ोन में भी बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर कोडिंग करी जा सकती है, आप लोग देख सकते हो। दिख रहा है क्या? मेरा चेहरा तो ब्लर हो गया है, लेकिन ये दिख रहा है कि आपको, बस ये जानना चाहता हूँ, दिख ही रहा होगा, ठीक है। तो ये काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। सो आई होप कि यार ये वीडियो आप लोग के लिए इंसाइटफुल रहा। ये सब ट्राई करना, कोई नई चीज़ मिले तो मुझे भी बताना यार, ठीक है। लेकिन ये सबसे आसान तरीका इन माय ओपिनियन है VS Code को चालू करने का ऑन द सर्वर, ठीक है। इससे आसान तरीका किसी को अगर मिले तो मुझे बता देना, ठीक है। और सौ डॉलर नीचे डिस्क्रिप्शन में से ले लेना Linode के क्रेडिट्स। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.